नेक्स्ट क्वेश्चन 2015 का सवाल है। Question says light of wavelength 500 nanometre is incident on a metal with work function 2.28 electron volt. The de Broglie wavelength of the emitted electron is. Now यहाँ पे हमारे दो चैप्टर एक साथ इंक्लूड कर लिए गए। इस सवाल में आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्लस आपका मैटर वेव्स या डुअल नेचर दोनों के फंडे या दोनों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। सो, दोनों यहाँ पे पूछ ले गए, मुश्किल कतई नहीं है सवाल। तो इस सवाल को सबसे पहले तो हम चालू करेंगे अपनी आइंस्टीन की इक्वेशन से, विच सेज के आपकी kinetic energy maximum will be equal to H C by lambda minus phi naught. तो ये जो आपकी के आएगी काइनेटिक एनर्जी वो आएगी एच सी, उसको आप लिखेंगे one two four double zero divided by lambda. Lambda दिया आपने को 500 नैनोमीटर, यानी कि आप इसको लिख सकते हैं 5000 एंगस्ट्रॉम माइनस, अच्छा ये uh, अगर इसको हमने एंगस्ट्रॉम में लिखा है तो अभी जो रिजल्ट आएगा ये आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगा, माइनस जो आपका work function है दैट इज 2.28, 2.28। तो आपकी जो काइनेटिक एनर्जी हो गई वो हो जाएगी, अच्छा इस पर जब ये करेंगे तो तीन जीरो से यहाँ पे आ जाएगा, डिवाइड बाय फाइव, यानी कि इसको टू से मल्टीप्लाई करके ये कर लेते हैं, ये हो गया टू पॉइंट टू एट, नहीं टू पॉइंट टू एट नहीं, इसको डबल करेंगे तो two four eight minus two point two eight, यानी कि आपकी काइनेटिक एनर्जी हो गई ज़ीरो पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये आपकी काइनेटिक एनर्जी आ गई। ठीक है, सो जो आपका इलेक्ट्रॉन एमिट हुआ है ये उसकी काइनेटिक एनर्जी आ गई। अब हमें यहाँ पे बताना है कि उसकी de Broglie wavelength क्या होगी। नाउ de Broglie wavelength को हम लिखते हैं this will be equal to H by P, या फिर इसको लिखते हैं H divided by under root two M K. अब यहाँ पे कैलकुलेशन आपकी इन्वॉल्व हो जाएगी। सो इस लैम्डा को आप लिखोगे एच, एच की वैल्यू आ गई आपके six point six three into ten to the power minus thirty four divided by under root में जाएगा टू मल्टीप्लाइड बाय ये जो आपका इलेक्ट्रॉन है यहाँ इसका मास लिखेंगे तो that will be equal to nine into ten to the power minus thirty one. इसको नाइन पॉइंट वन की जगह जानबूझ के मैंने नाइन लिखा है बिकॉज ये अंडर रूट है, सो नाइन पॉइंट वन अप्रॉक्सीमेटली हमें इससे आंसर मिल जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय के। नाउ के ये आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट से आपको एसआई यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो ये बनेगा zero point two electron volt multiplied by one point six into ten to the power minus nineteen. हाँ, बस इसको सॉल्व करके हमें अपना फाइनल आंसर मिल जाएगा। नाउ इसको अगर देखेंगे नाइन है, इसके साथ अगर एक टेन लगा देंगे तो सिक्सटीन बन जाएगा, जिसका अंडर रूट आपका फोर आया था। ये टू है और ये टू है, ठीक है, तो इसका अंडर रूट लेना कोई मुश्किल काम नहीं होएगा। सो है six point six three multiplied by ten to the power minus thirty four, मैं आपको करके भी दिखाता हूँ। सो ये बनेगा ट्वाइस, टू तो इसका आया, नाइन का आया आपका थ्री और सिक्सटीन का आया फोर। अब यहाँ पे टेन की पावर देख लेते हैं कि अंडर रूट में टेन की पावर कितनी होएगी। तो ये तो आया ten to the power minus thirty one multiplied by ये आएगा ten to the power nineteen ना ये जो आएगा, इसको हमने क्योंकि पॉइंट टू की जो है टू मान लिया था तो इसका ten to the power minus one, इस वन पॉइंट सिक्स को हमने सिक्सटीन माना था तो इसका ten to the power minus two ये और रहेगा। ना इसको अगर देखें ten to power minus thirty one और टेन टू दी पावर ये बचा आपका माइनस नाइनटीन, तो थर्टी वन नाइन ये आपका फिफ्टीन फिफ्टी हो गया और माइनस टू फिफ्टी टू हो गया, यानी कि ten to the power minus fifty two हो गया और ये ten to the power minus twenty six बन जाएगा। सो जो अपनी फाइनल वैल्यू बची लैम्डा की, कैलकुलेशन करके देख रहे हैं, वो आएगा six point six three divided by नीचे बना है ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाइड बाय ये था आपका ten to the power minus thirty four, मैं आपके नोट्स के लिए लिख रहा हूँ। नीचे बचा ten to the power minus fifty two, उसका आधा करेंगे ten to the power minus twenty six और ऊपर जाके ये हो जाएगा ten to the power twenty six. So आपका जो फाइनल आंसर बचेगा वो आएगा six point six three divided by twenty four, ये आपको करना पड़ेगा और ये आपकी वैल्यू बन जाएगी ten to the power minus eight. Now इसको जब हम सॉल्व करेंगे सो आपकी लैम्डा की जो वैल्यू आती है अप्रॉक्सीमेटली आ जाएगी two point eight into ten to the power minus nine, इस रेंज में ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पे जो आपका पहला आंसर है option number A two point two eight into ten to the power minus nine would be the right answer.